नमस्कार दोस्तों आप देखें हमारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मुशिनवी कंपमी और हम आपके लिए आए देके आए हैं नोट्बूक मैनुफेक्शनिंग बिल्ट के बारे में कि कैसे शुरुवात करते हैं किया मछीन newy required होता है और कैसे पुरन और चैनल हुआ सबसे पहले सबसे बिले हमारे बाद सुरूल्ड पेपर है यह देख सकते हूं इसके साथ हमने इंटेक्स पेपर साथ लगाके और काउंट करके हमने बिले नोट मुक्तियार करना है अब यह देख सकते हैं यह पेपर है बीच में आपने इंटेक्स लगाया है और यह टाइटल पेपर है यह सारी चीज़े हमने काउंट करके बिले त्यार कर लेनी हैं त्यार करने के बाद यह मिखीन आ दिया है हमारी स्टिचिंग फोल्डिंग स्क्राइब शिर्ट अप्रण आपको अपाई इसा कि त्यार होके आप सकते हैं इसको त्यार होने के बाद एंड में जो हुमारा बेश्टफेपर यदर आ रहा है इसको हमने कटिंग करना afect uniform भी आप हमारे पीछे daiush को झाले त्यार हो है यह यह जैसे हमारे फिंट नोट बुक त्यार हो जाता है जैसे देख सकते हो फिंट सार आपका त्यार होता है और उसके बाद अगर आप पैकिंग की बात करते हो अपने लाफ करना है तो आप उद्धर केंगे सेख स्लडाल आप किया हूं बितर श्रिंक राप करने के लिए आपका ये आपका अला Baptist ऐसे लुएrt जाए जाते हुए जैसे दोन लगा हुए आपने इसके पीश इनल कौपी डाले जा कि इदर दालके तो आगे लेकर जाएंगे जाके आजसे रहते उपर से प्रस कर देरा जाते हैं आपको प्टी वाली रपिंग चाहिए है जैसे स्ट्रिप पैकिंग जिसे में कहते हैं अगर तो चाहिए है आपको पट्टी के रैपिंग भी कर सकते हो यह हमारी स्क्रिप रैपिंग की मशीन है इसमें आप इदर रखोगे कॉपिल जिसने भी बंदल आपने रखने है इसमें रखके ऊपर से पट्टी उदर दाड़ होगा तो इसका स्क्रिप पैटिंग हो जाए निश्चीन है यह पूरा सेटब ऑटमाटिक है रीइन वन स्क्रिप फोर्डिंग मशीन है और उसके बाद टैंस के लिए श्रिंग रैपिंग है एक आपका स्पाइर पंचिंग करना है जैसे आपका फाइल होती है यह आपका होता है इस पारल नोट बूक होता है वह तेयार दोस्तों अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादे क्योंकि हम लागते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडिया और नएनी जैनकारी के वाला प्लिए दोस्तों प्लिजेट में भी शुरू हो जाता है प्लिजेट में दोस्तों प्लिजेट में रगले जाता है खला झाले लागते हैं ये प्लिजेट में अजी अогosed में प्लिजेग अथ में बिजादें अविल झाल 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 तो दोस्तो नोटबुक्स को त्यार करने के बाद काम आता है उसको पैक करने का तो उसके लिए इस्तमाल होती है नोटबुक श्रिंग पैकिंग मशीन इसमें आपने पांच-पांच-छेशे नोटबुक का सेट बना के उपर लैमिनेशन चटा के रख देना है और इसने आटोमेटिकली श्रिंग करके आपके नोटबुक को रैप कर देना है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं आपने नोटबुक को उसके बीच में लैमिनेशन चटा के रखना है और इसने automatically आपको shrink wrap करते जाना है तो जिस वज़े से आपका notebook का कोभी moisture नहीं आता और notebook को जितने मर्जी दिर आप stock में रख सकते हो तो इसका video आप देख सकते हो कितना असान काम है यह दिए कर दो देख सकते हो